नमस्कार, जय हिंद मित्रों, मैं हूं आपका अपना भीम प्रजापति, आपके अपने चैनल Bheema chitra पर स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक स्पेशल टॉपिक जिससे पूरी दुनिया, पूरा भारत, पूरा हिंदुस्तान तबाह है मित्रों। कोरोना वायरस से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न जिसके वजह से आपको, हमारे परिवार को, आपके परिवार को, पूरे संपूर्ण के परिवार को प्रॉब्लम, दिक्कत, बहुत सारी असुविधाएं पैदा हो रही हैं। तो कोई भी एग्ज़ाम होगा मित्रों तो यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर आएगा। तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए जानकारी भी ज़रूरी है और आगामी जितने भी परीक्षा होंगे, एग्ज़ाम होंगे, उनमें ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। तो उसको दृष्टि में रखते हुए हमने ये बहुत ही मेहनत, बहुत परिश्रम से चौदह क्वेश्चनों का कलेक्शन किया है। तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को। ये क्वेश्चन आपको कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट के माध्यम से हमारे इंस्टाग्राम आईडी Bheem prajapati526 पर अपनी राय ज़रूर दें और हमारे ईमेल आईडी Prajapatibheem@gmail.com पर कमेंट के माध्यम से, ईमेल आईडी के माध्यम से ज़रूर बताएं। हम आपके कमेंट का इंतज़ार करते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए इन सभी क्वेश्चनों का सीरीज़। बने रहिए हमारे वीडियो के अंत तक संपूर्ण जानकारी के लिए। सबसे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियो की प्राप्ति होती रहे। चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। आपका पहला क्वेश्चन शुरू हो चुका है मित्रों। वुहान से फैले कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी का क्या नाम दिया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाता है कोविड नाइन्टीन। जी बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं आप, कोविड नाइन्टीन। ये जितने भी क्वेश्चन हैं सभी वेरी इंपॉर्टेंट है। कोई भी एग्जाम होगा सब में ज़रूर यहाँ से एक दो नंबर आएंगे, पक्का यहीं से आएंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका शुरू हो चुका है। वैज्ञानिकों ने वुहान राहर से फैले कोरोना वायरस का क्या नाम दिया? जी वैज्ञानिकों ने वुहान राहर से फैले कोरोना वायरस का क्या नाम दिया? तो इसका नाम दिया सार्स कोविड टू। चलिए next question, Covid nineteen, Covid nineteen को किसने महामारी घोषित किया? मतलब कोविड नाइन्टीन जो ये वायरस है इसको किसने महामारी घोषित किया? तो डब्ल्यू एच ओ इसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन मित्रों। इसका मुख्यालय जो है ये, इसका मुख्यालय आपका जिनेवा में है। कहाँ पड़ता है? जिनेवा जी।
तो कोई भी प्रॉब्लम होती है स्वास्थ्य से संबंधित तो ये जो है यहीं से इसका निर्णय आता है कि क्या है, कैसे है। तो इसका पूरा नाम है वर्ल्ड ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसी ने ही मतलब घोषित किया कि ये कोविड नाइन्टीन जो है ये महामारी है, ये बहुत प्रचंड रूप धारण कर रहा है, इससे बहुत लोगों के जान की नुकसान है। तो इससे हमें आजकल देख रहे हैं समाज में कितना प्रॉब्लम हो रहा है, पूरा नाकाबंदी है, हमारे और आपके परिवार के सभी लोग इस समस्या में हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से अनुरोध करूंगा सभी भारतवासियों को प्लीज़ अपने घर में रहें। यदि आप अपने आप को 10-15 दिन नियंत्रण करते हैं तो इसके बाद जो प्रॉब्लम है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये प्रॉब्लम बढ़ती जाएंगी और 10-15 दिन के बजाय हमें 10-20 साल घर में ही रहना पड़ेगा। हम कैसे रह पाएंगे जब 10 दिन हम नहीं रह सकते तो इतना लंबा कैसे। तो प्लीज़ आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि आप लोग घर में रहें, एक दूसरे के संपर्क में ना आए, बहुत ज़रूरी हो तभी निकलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कोरोना वायरस, कोरोना वायरस के कारण भारत में किस राज्य में पूर्ण रूप से कर्फ्यू लगाया गया था? तो जो कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस के कारण भारत के किस राज्य में पूर्ण रूप से कर्फ्यू लगाया गया था? तो पूर्ण रूप से कर्फ्यू जो है हमारे यहाँ पंजाब में लगाया गया था। वहाँ लॉकडाउन किया गया था, पर लॉकडाउन में कोई सफलता नहीं प्राप्त हुई थी मित्रों, जिसके वजह से वहाँ पूर्ण रूप से कर्फ्यू लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा नंबर का क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण भारत में किस दिन जनता कर्फ्यू लगा था? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, ये पक्का पूछा जाएगा जो भी आगामी परीक्षा होगी मित्रों। तो कोरोना वायरस, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए मित्रों, कोरोना वायरस के कारण भारत में किन किस दिन जो है जनता कर्फ्यू लगा था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 22 मार्च को, 22 मार्च 2020 को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिक्स नंबर का, कोरोना वायरस के कारण भारत में किस राज्य में सबसे पहले लॉकडाउन किया गया था? तो सबसे पहले जो है लॉकडाउन राजस्थान में किया गया था मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, कोविड नाइन्टीन वायरस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ये जो है फेफड़े को प्रभावित करता है। किसको? फेफड़े को प्रभावित करता है। कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का क्या नाम है? तो इसका R T P C R नाम है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई थी, जो किस प्रांत में स्थित है? तो ये हुबेई में है। ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपको देखने के बाद खुद लगेगा कि हाँ ये एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं या नहीं है, ये आप देखेंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा। तो मैं बार बार ये नहीं कहूँगा कि ये इम्पॉर्टेंट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। जितने भी क्वेश्चन हैं हमने बहुत मुश्किल से कलेक्शन किया है एक एक क्वेश्चनों को, तो प्लीज़ लाइक तो बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न, कोविड नाइन्टीन का जो है ये वायरस जो है कोविड नाइन्टीन का जो फुल फॉर्म क्या है मित्रों? तो इसका नाम है कोरोना वायरस डिसीजेस 2019। जी, इसका ये फुल फॉर्म है आपका। नेक्स्ट, कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य आपका है मित्रों हरियाणा। कौन सा है? ये यहाँ से शॉर्ट हो चुका है, फिर भी हम बोल रहे हैं ये यहाँ है, हरियाणा है जी। Next question, Instagram corona virus के जागरूक करने के लिए कौन सा फीचर लॉन्च किया है? तो इंस्टाग्राम फीड जी। ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बारह नंबर का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है कि इंस्टाग्राम कोरोना वायरस से जागरूक करने के लिए जो इंस्टाग्राम हम सब चलाते हैं, फेसबुक भी लॉन्च किया है आपका, व्हाट्सएप भी किया है, तो हमने तीनों का नाम दिया है। तो इंस्टाग्राम जो है आपका है इंस्टाग्राम फीड, इसका पूरा नाम है, ये लॉन्च किया है जागरूकता के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट्सएप ने कोरोना वायरस के जागरूक करने के लिए कौन सा फीचर लॉन्च किया है? तो ये जो है व्हाट्सएप चैटबॉट जी, ये यहाँ है आंसर इसका, व्हाट्सएप चैटबॉट। नेक्स्ट क्वेश्चन और फाइनल क्वेश्चन आपके इस सीरीज़ का, फेसबुक ने कोरोना से जागरूक होने के लिए कौन सा फीचर लॉन्च किया है? तो आपका कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन सेंटर। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, जितने भी क्वेश्चन थे सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें और एक से दो बार देखें, ये ज़रूर यहाँ से एक दो क्वेश्चन आएंगे मित्रों। बस आज के आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद। आपको वीडियो कैसी लगती है प्लीज़ हमें कमेंट के माध्यम से बताइए। आप सभी मित्रों का दिन शुभ हो और बार-बार मैं ये यही निवेदन करूंगा कि प्लीज़ अपने आप को बचाएं, पूरा भारत को बचाएं, ये प्रत्येक नागरिक की जिम्मेदारी है। तो बस आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।